Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, CUET यानी कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के लिए application form स्टार्ट हो चुके हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊँगा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट वाले कौन-कौन से कोर्सेज के लिए इसमें अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई कैसे करना है, क्या प्रॉब्लम आ रही है उसका भी मैं आपको यहाँ पर सॉल्यूशन बताऊँगा, कब अप्लाई करना है, इसकी लास्ट डेट क्या रहेगी और CUET का एग्जाम कौन-कौन सी लैंग्वेज में कौन-कौन से सब्जेक्ट में होगा, इसके बारे में इस वीडियो में पूरी चर्चा करेंगे हम। तो ये कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, जो कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट है, किसी भी यूनिवर्सिटी से आपको ग्रेजुएट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट course करने के लिए किया जाता है। इसमें इंटीग्रेटेड course भी होता है। इंटीग्रेटेड का मतलब होता है कि आप एक ग्रेजुएट course करेंगे, साथ ही उसके कंटिन्यूअस में पोस्ट ग्रेजुएट course भी साथ हो जाएगा। जैसे बीएससी करेंगे और बीएससी के साथ ही तीन साल का बीएससी करने के बाद में दो साल की एमएससी भी साथ हो जाएगी, तो इंटीग्रेटेड प्रोग्राम भी इसकी में शामिल है। तो पहले जो साइंस बैकग्राउंड के स्टूडेंट थे, काफी यूनिवर्सिटी से बीएससी करते थे और इसके अलावा आईसीआर का एग्जाम भी देते थे। अगर जो बच्चा नीट की तैयारी कर रहा है, नीट में उसका सिलेक्शन नहीं होता था तो पहले आईसीआर का एग्जाम दे करके वो एग्रीकल्चर से पीजी या फिर यूजी कोर्सेज करता था। तो अभी इसी CUET के तहत अप्लाई करके एग्जाम देके जो आईसीआर में admission होता है, एग्रीकल्चर course में admission होता है, डेयरी टेक्नोलॉजी है, फूड टेक्नोलॉजी, काफी सारे कोर्सेज हैं उनमें भी। तो जिस यूनिवर्सिटी में जो कोर्सेज है उसके अंदर आप इस CUET का एग्जाम देके admission ले सकते हैं। तो इससे इसकी जो वेबसाइट है exams dot N T A dot A C dot in, जैसे ही आप इस वेबसाइट पर विजिट करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखाई देगा। मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि आपका ट्वेल्थ क्लास पास होने के बाद आप किसी भी यूनिवर्सिटी से पीजी या फिर यूजी course, पीजी में इंटीग्रेटेड course इसी के साथ है, तो यूजी या पीजी course करना चाहते हैं तो ये एग्जाम आपको देना जरूरी है। तो इसमें सबसे पहले हम वेबसाइट देख लेते हैं, exams dot N T A dot A C dot in पर जैसे ही विजिट करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, आप एक बार इंफॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड करके देख सकते हैं, इसको एक बार पढ़ लेना पूरा। कोई भी अगर आपको टॉपिक या आर्टिकल समझ में नहीं आता है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट्स में कमेंट्स कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डाउनलोड्स में आप डाउनलोड कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी देख सकते हैं कितनी यूनिवर्सिटी है इसमें, तो टोटल 91 यूनिवर्सिटी है अभी तक। इसके बाद सिलेबस इसका देख सकते हैं कौन से सब्जेक्ट का क्या सिलेबस है और कॉन्टेक्ट में एनटीए से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं इसमें। अगर आपको यहाँ पर registration करना है तो click here for registration oblique login पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप registration के पोर्टल पर पहुँच जाएँगे। तो इसमें यूनिवर्सिटी अगर आप देखना चाहें कौन कौन सी यूनिवर्सिटी है तो इसमें टोटल 91 यूनिवर्सिटी है, जिसमें 35 सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं। अभी ये यूनिवर्सिटी इसमें और अपडेट हो रही है 44 सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो रही है। इसके बाद 20 स्टेट यूनिवर्सिटी हैं, सेवन डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं और 29 private यूनिवर्सिटी हैं। तो आप जिस यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जिस कोर्सेज के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, एक बार सर्च कर लें कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी में कौन से course के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो आप एक व्हाइट पेपर पर ये सारा नोट कर लें। ये आपको इंफॉर्मेशन ब्रोचर में भी मिल जाएगा और मैं आपको जो आगे आपको ये फॉर्म अप्लाई कैसे करना है उसके अंदर भी मैं ये सारी कार्रवाई बताऊँगा कि कहाँ कहाँ कौन कौन सा सब्जेक्ट आपको चूज करना है इसमें। तो इस प्रकार से आप ये वेबसाइट का पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन ब्रोचर वेबसाइट पर दिया गया है, ये डाउनलोड करके देख सकते हैं इसमें। इसके बाद में मैं आपको सलाह देता हूं कि आप ये फॉर्म थोड़ा रुक के फिल करें तो ठीक रहेगा, क्योंकि इसकी जो लास्ट डेट है वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च रखी गई है। तो अभी समय है इसमें, क्योंकि अभी इसमें यूनिवर्सिटियां और course काफी ऐड हो रहे हैं। यहाँ लिखा भी आ रहा है CUET EG applicants university and their offered programme are dynamic and are being updated regularly. तो आप थोड़ा सा इसको वेट करके इसको फिल करें तो सारी यूनिवर्सिटियां ऐड हो जाएंगी। कुछ दिन पहले इसमें टोटल सिक्सटीन नाइनटीन यूनिवर्सिटी ही शो हो रही थी, लेकिन अभी काफी सारी यूनिवर्सिटियां शो हो रही हैं, तो थोड़ा सा वेट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई करें इसमें। अब जो टोटल 44 सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं वो इस प्रकार से हैं, इंफॉर्मेशन ब्रोचर में आप देख सकते हैं। इसके अलावा private university, state university, deemed university भी इसमें शामिल हैं। एक बार इंफॉर्मेशन बुलेटिन देख लेते हैं, उसके बाद में आपको ये फॉर्म बताऊंगा कि कैसे कैसे आपने अप्लाई करना है, क्योंकि अप्लाई करते समय स्टूडेंट को काफी प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूंगा कि अप्लाई कैसे करना है इसको। तो इंफॉर्मेशन बुलेटिन एक बार डाउनलोड कर लेते हैं इसका। तो इसकी जो लास्ट डेट है वो 26 मार्च 24 है, यानी कि आप 26 मार्च 2024 को रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक अप्लाई कर सकते हैं CUET एग्जाम के लिए। इसके बाद में जो लास्ट डेट है पेमेंट की रहेगी वो भी सेम डेट है, पेमेंट की भी डेट सेम ही है इसमें। करेक्शन की डेट 28 से 29 मार्च 24 दो दिन के लिए रहेगी। इसके बाद में 30 अप्रैल के बाद आपका सिटी का अनाउंसमेंट हो जाएगा कि कौन सी सिटी में आपका एग्जाम है। इसके बाद में एडमिट कार्ड मई के second वीक में डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे और जो डेट रहेगा वो फिफ्टींथ ऑफ मई 24 से थर्टी फर्स्ट मई 24 रहेगा। ये हाइब्रिड मोड में एग्जाम है, यानी पेन एंड पेपर में भी एग्जाम है और सीबीटी एग्जाम भी है। तो एक दिन में दो तीन शिफ्टों में एग्जाम लिया जाएगा, इसलिए ये जो एग्जाम की डेट है वो 15 से लेके थर्टी फर्स्ट मई 24 रखी गई है इसमें।
रिस्पॉन्स और आंसर की का बाद में डेट अनाउंस की जाएगी और वेबसाइट है इसकी, वो हम देख ही रहे हैं यहाँ। रिजल्ट आ जाएगा थर्टी जून ट्वेंटी फोर को। इसके बाद जो fees है जनरल कैटेगरी की, थ्री सब्जेक्ट्स के लिए वन थाउजेंड है और एडिशनल सब्जेक्ट आप लेना चाहते हैं तो फोर हंड्रेड ईच सब्जेक्ट के लिए है जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए nine hundred rupees three subject के लिए है और एडिशनल के लिए थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव है। S C S T P W D और थर्ड जेंडर के लिए एट हंड्रेड थ्री सब्जेक्ट के लिए है और एडिशनल सब्जेक्ट के लिए three fifty rupees each subject के लिए। एडिशनल सब्जेक्ट के लिए fees का क्या इश्यू रहता है ये मैं आपको आगे बताता हूँ। आगे आपको कैसे इसमें आपको सब्जेक्ट वाइज अप्लाई करना है ये मैं आपको आगे बता देता हूँ यहाँ पर। अब हम आगे बात करते हैं मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन का। तो इससे पहले हम देख लेते हैं जो टेस्ट का मीडियम रहेगा, यानी कि हाइब्रिड मोड में कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम भी रहेगा और पेन एंड पेपर दोनों में आपकी जो इच्छा है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। और जो टेस्ट का पैटर्न रहेगा वो मल्टीपल क्वेश्चन रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेगा। इसमें थर्टीन लैंग्वेज में क्वेश्चन पेपर रहेगा और इसमें आपको एक लैंग्वेज सब्जेक्ट चूज करना है, एक डोमेन सब्जेक्ट यूज चूज करना है और जनरल टेस्ट। ये यूनिवर्सिटी और प्रोग्राम के अकॉर्डिंग है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको चूज करना है। इसके बाद में इसमें टोटल 50 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं सभी सब्जेक्ट में और ये जो टोटल ड्यूरेशन होगा वो 45 मिनट्स का होगा इसमें टेस्ट का। इसके अलावा जो accountancy, economics, physics, computer science, ये जो सब्जेक्ट है इनका जो टेस्ट होगा वो 60 मिनट्स का टेस्ट होगा। इसमें इसमें जो टेस्ट के अकॉर्डिंग आप सेंटर चूज कर सकते हैं, लैंग्वेज के अकॉर्डिंग एग्जामिनेशन सेंटर यूज कर सकते हैं आप। जैसे गुजराती आप सेलेक्ट कर सकते हैं तो करते हैं तो उसका सेंटर रहेगा गुजरात, दमन दीव, दादर नगर हवेली, ये सेंटर रहेंगे। इसके बाद में हिंदी चूज करते हैं, इंग्लिश चूज करते हैं तो आप इंडिया में कहीं भी सेंटर ले सकते हैं एग्जाम सेंटर का। अब इसमें जो टोटल सब्जेक्ट हैं वो टोटल 61 सब्जेक्ट हैं, जिसमें 33 लैंग्वेज सब्जेक्ट हैं, 27 डोमेन सब्जेक्ट है और एक जनरल टेस्ट है। इसके बाद में जो चॉइस ऑफ पेपर, यानी कि आप छह सब्जेक्ट में आप एग्जाम दे सकते हैं। आप मिनिमम छह, मैक्सिमम छह सब्जेक्ट आप चूज कर सकते हैं। इन छह सब्जेक्ट में आपका शामिल है लैंग्वेज टेस्ट और जनरल टेस्ट। इसके अलावा थर्टीन लैंग्वेज में टेस्ट होगा, हाइब्रिड मोड में टेस्ट होगा। शिफ्ट है वो पेन एंड पेपर मोड में थ्री शिफ्ट होगी एक डे में दो हावर्स के लिए। ये इसमें जो दिया गया है 33 लैंग्वेज में 27 सब्जेक्ट हैं, 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, 50 आ, इसमें क्वेश्चन आएंगे टोटल। और इसमें जनरल टेस्ट में टोटल 60 क्वेश्चन आएंगे, 50 क्वेश्चन इसमें आपको अटेम्प्ट करने हैं।
इसके बाद अगर देखें हम तो एमसीक्यूज आएँगे इसमें और जो टेस्ट का ड्यूरेशन होगा वो टू और थ्री शिफ्ट पर डे का रहेगा इसमें। और जो ट्वेंटी मिनट्स है वो एक्स्ट्रा दिए जाएँगे जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं। इसके बाद में सिलेबस की बात करें तो इसका सिलेबस यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है उस पर सिलेबस टैब में दिया गया है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो हर एक सब्जेक्ट का सिलेबस आपको मिल जाएगा। जनरल टेस्ट का सिलेबस आपको यहाँ दिया गया है, इसी के अकॉर्डिंग तैयारी करनी है। लैंग्वेज का भी यहाँ सिलेबस दिया गया है, डोमेन सब्जेक्ट का सिलेबस आप यहाँ सिलेबस के टैब पर क्लिक करके यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका क्या सिलेबस रहेगा। अब मैं आपको बताऊँगा कि इसके लिए अप्लाई कैसे करना है और सब्जेक्ट कैसे चूज करना है, कैसे चूज करेंगे, कौन सी यूनिवर्सिटी में कैसा सब्जेक्ट यूज करेंगे। तो अगर आपने नीट का फॉर्म फिल किया होगा, जो कैंडिडेट नीट वाली कैंडिडेट इसका एग्जाम दे रहे हैं तो उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेम नीट की तरह ही इसका फॉर्म है। इसमें सबसे पहले न्यू कैंडिडेट रजिस्टर्ड हेयर पर आप क्लिक करेंगे तो इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे, इसकी वेबसाइट तो आ, मैंने आपको वहाँ बता ही दिया था, registration पर क्लिक करेंगे तो C U E T U G dot N T online dot in के लिंक पर आप पहुँच जाएँगे। न्यू कैंडिडेट रजिस्टर हेयर पर क्लिक करेंगे, आप पहली बार registration कर रहे हैं। अगर आपको एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड मिल गए, आपने registration कर दिया है तो यहाँ से लॉगिन करेंगे। तो मैं यहाँ न्यू कैंडिडेट registration हेयर की टेप पर क्लिक करता हूँ तो इसमें इंफॉर्मेशन बुलेटिन यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। fees वगैरह के बारे में दिया गया है, स्टेप्स दी गई है इसमें कैसे application form फिल करना है। नीचे आप टिक करके सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसमें सिंपली सी इसमें स्टेप्स हैं, उस स्टेप्स के अकॉर्डिंग आप ये registration कर लेंगे। जैसे ही आप registration करेंगे आपके मोबाइल पे ईमेल आईडी पर registration नंबर, एप्लीकेशन नंबर आ जाएँगे। पासवर्ड आपने जो चूज किया है वो पासवर्ड आपने यहाँ लॉगिन करते समय यूज करना है। तो ये सारा registration एक बार कंप्लीट होने के बाद आप जैसे ही लॉगिन करेंगे, registration नंबर और पासवर्ड देकर के लॉगिन करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ दिखाई देगा। ये तीन स्टेप में फॉर्म फिल किया जाता है, registration, application form और फी पेमेंट। तो registration आपने कंप्लीट कर लिया है, यहाँ लिखा हुआ आएगा कंप्लीटेड इसमें। अभी आपको application form और fees पेमेंट करना है यहाँ, तो कंप्लीट application form पर यहाँ क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे ये application form इन स्टेप्स में पूरा होगा, यानी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको फिल करनी है, पर्सनल डिटेल फिल करनी है, अदर कोटा कैटेगरी फिल करनी है, क्वालिफिकेशन डिटेल्स फिल करनी है, यूनिवर्सिटी प्रोग्राम। अब मैं इनके बारे में एक एक के बारे में बता देता हूं, सिंपल से है, इतना ज्यादा इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो सबसे पहले कॉन्टैक्ट डिटेल में इस प्रकार की डिटेल्स जो आपने पहले registration करते समय फिल की थी वो यहाँ आ जाएगी। अगर इसमें करेक्शन है तो करेक्शन कर दें, अदरवाइज आगे नेक्स्ट कर दें इसमें। तो जैसे ही नेक्स्ट करेंगे पर्सनल डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल फिल करनी है, अदर कोटा कैटेगरी, यानी कि अगर आप डिफेंस से हैं, पैरामिलिट्री फोर्स से हैं तो वो आपको यहाँ कैटेगरी फिल करनी है। क्वालिफिकेशन डिटेल में टेंथ और ट्वेल्थ के आपको डिटेल यहाँ फिल करनी है। इसके बाद यूनिवर्सिटी प्रोग्राम, ये मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। यूनिवर्सिटी प्रोग्राम में आप जैसे ही ये सारे स्टेप क्लियर कर लेंगे, यूनिवर्सिटी प्रोग्राम की स्टेप पर आएँगे तो सेलेक्ट यूनिवर्सिटी नेम पर आप जैसे ही ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे, जितनी सारी 91 यूनिवर्सिटी हैं ये आपको यहाँ पर शो होंगी। तो जैसे ही आप एक यूनिवर्सिटी पर क्लिक करेंगे, यहाँ सेलेक्ट प्रोग्राम नेम पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो उस यूनिवर्सिटी के अंदर जो जो course है उसमें वो course यहाँ सेलेक्ट होंगे। तो जो course आप करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक करके ऐड कर दें। फिर इसमें आप दूसरी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लें, फिर दूसरा course सेलेक्ट करके ऐड करेंगे। तो इस प्रकार से आप मैक्सिमम यूनिवर्सिटी ऐड कर लें, ज्यादा से ज्यादा आप छह सब्जेक्ट के लिए आप यहाँ चूज कर सकते हैं, छह सब्जेक्ट के लिए चूज कर सकते हैं इसमें यूनिवर्सिटी। तो मैं आपको बता दूँ कि जैसे ही मान लो मैंने यहाँ सेंट्रल यूनिवर्सिटी गुजरात की है, सेलेक्ट प्रोग्राम में गुजरात में मैं यहाँ पर सोशल मैनेजमेंट का course सेलेक्ट करता हूँ, तो जैसे ही यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा यहाँ पर दिखाई देगा कि कौन से सब्जेक्ट में आपको कौन सा ये सीयूईटी के लिए अपीयर होना है, कौन सा सब्जेक्ट रिक्वायर्ड है। तो ये देखो, इसमें अगर मैं गुजरात यूनिवर्सिटी में सोशल मैनेजमेंट का course करना चाहता हूँ, इसमें इसमें four year BA degree course है ये, तो इसमें मेरे को एक लैंग्वेज चूज करना होगा और इंग्लिश लैंग्वेज चूज करना होगा और इसमें जो सेक्शन थर्ड है उसमें जनरल टेस्ट, ये इसके सीयूईटी में ये मेरे को टेस्ट देना होगा। इसके बारे में और ज्यादा जानकारी चाहते हैं आप तो रीड मोर अबाउट यूनिवर्सिटी पर क्लिक कर सकते हैं या क्लिक here पर क्लिक करके इसको आ, देख सकते हैं। इसके और भी प्रोग्राम इस यूनिवर्सिटी के यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं इसको। दूसरी अगर देखें इसमें हम कोर्सेज देखें तो जैसे ही आप इस पर जाएँगे, जैसे ही आप इसमें रीड मोर अबाउट यूनिवर्सिटी पर क्लिक करेंगे या क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो उस यूनिवर्सिटी के पर्टिकुलर आपको कोर्सेज दिखाई देंगे कि कौन कौन से course हैं। यहाँ पर डिग्री course पर क्लिक करेंगे तो वो सारे डिग्री course का नाम दिखाई देगा, प्रोग्राम कौन कौन से हैं और इसमें डोमेन सब्जेक्ट और लैंग्वेज आपको कैसे कौन कौन से सब्जेक्ट आपको उसकी एग्जाम देनी होगी और आपकी एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, ट्वेल्थ में आपका क्या सब्जेक्ट रहा होगा इसमें। तो जैसे मान लो एक सब्जेक्ट का एग्जांपल लें हम, जैसे कि बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी करना चाहते हैं, B tech computer science engineering से करना चाहते हैं हम, तो इसके लिए आपको इंग्लिश सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट है, मतलब ये इसका एग्जाम लगेगा सीयूईटी में, फिजिक्स का एग्जाम लगेगा और मैथमेटिक्स का एग्जाम लगेगा। ये रिक्वायर्ड सब्जेक्ट है आपके सीयूईटी की एग्जाम के लिए, मतलब इसका पेपर आएगा आपके पास। और ये जो आपने ट्वेल्थ में एग्जाम में आपके फिजिक्स सब्जेक्ट था, मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री या फिर कंप्यूटर साइंस, तो ये सब्जेक्ट आपके ट्वेल्थ में रहे होंगे, रहे हुए होने चाहिए। तो इसी प्रकार से आप इसमें चूज कर सकते हैं सब्जेक्ट। मान लो और दूसरे सब्जेक्ट चूज कर रहे हैं, यहाँ बीटेक मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रहे हैं या बीटेक सिविल इंजीनियरिंग कर रहे हैं, तो इंग्लिश का एग्जाम देना है आपको, फिजिक्स का एग्जाम देना है, मैथमेटिक्स का एग्जाम देना है सीयूईटी का, और ये आपके ट्वेल्थ में एग्जाम होने चाहिए, ये पेपर्स होने चाहिए। इसी प्रकार से अगर आप बीकॉम करना चाहते हैं तो बीकॉम के लिए आपको इंग्लिश सीए और फिर टेन प्लस टू में फिफ्टी परसेंट मार्क्स किसी भी डिसिप्लिन में आपके होने चाहिए। तो ये कंडीशन दे रखी है, जैसे ही आप यूनिवर्सिटी चूज करोगे उस यूनिवर्सिटी के आपको सामने सब्जेक्ट दिखाई देगा, उस सब्जेक्ट का आपको एग्जाम देना है। आप नियर बाई यूनिवर्सिटी चूज कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेन मेन यूनिवर्सिटी है वो चूज कर लें, अपने स्टेट की यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लें आप उसमें।
तो इसमें आपको कौन कौन से कोर्सेज करने हैं वो भी आप एक बार देख सकते हैं इसमें। जैसे कि मान लो यूनिवर्सिटी ऑफ़ दिल्ली में आप बीएससी ऑनर्स बोटनी करना चाहते हैं तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीन सब्जेक्ट आपके होने चाहिए। एनी वन लैंग्वेज होनी चाहिए, हिंदी हो सकती है, इंग्लिश हो सकती है, तो एक लैंग्वेज का टेस्ट देना है आपको। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीन सब्जेक्ट का ये टेस्ट देना है, तो आपके चार सब्जेक्ट हो गए यहाँ, एक लैंग्वेज का हो गया। इसके अलावा छह सब्जेक्ट आप चूज़ कर सकते हैं और दूसरे प्रोग्राम के लिए दो सब्जेक्ट आप और चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि दूसरी यूनिवर्सिटी में कोई और course के लिए आप करना चाहते हैं, एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो दो course उससे सेलेक्ट कर सकते हैं, चार आपके सब्जेक्ट यहाँ से हो गए। तो इस प्रकार से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे जगन्नाथ यूनिवर्सिटी जयपुर है, बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर आप करना चाहते हैं इसमें course, तो आपके इंग्लिश सब्जेक्ट का एग्ज़ाम लगेगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री। इस प्रकार से अगर आप गुजरात सेंट्रल यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं, जम्मू से करना चाहते हैं, तो ये सब्जेक्ट दिए हुए हैं आपके, ये सब्जेक्ट में आप का पेपर आएगा, उसमें आप दे सकते हैं, ये एग्ज़ाम इसमें दे सकते हैं। जैसे कि जम्मू से आप करना चाहते हैं फाइव इयर्स इंटीग्रेटेड को प्रोग्राम, जिसमें पहले बीएससी होगा तीन साल का, दो साल का एमएससी होगा केमिस्ट्री में, तो इसके लिए जो आपका एग्ज़ाम लगेगा सीयूईटी का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का और मैथमेटिक्स या बायोलॉजी हो सकती है दोनों में से। तो इस प्रकार से ये एग्ज़ाम आपको देने हैं इसमें जो जो सब्जेक्ट है इसमें आप ये सब्जेक्ट दे सकते हैं। मतलब अगर आप केमिस्ट्री में करना चाहते हैं तो फिजिक्स में दे सकते हैं एग्ज़ाम, केमिस्ट्री में दे सकते हैं, मैथमेटिक्स में या बायोलॉजी में। जो यहाँ समझने वाली बात यह है कि जो यहाँ ओब्लिक लगा हुआ है उसमें किसी सब्जेक्ट में एक में दे सकते हैं, और जहाँ कोमा लगा हुआ है वो नेसेसरी सब्जेक्ट है। एग्जाम्पल के लिए जैसे फिजिक्स कोमा, तो फिजिक्स का आपको एग्ज़ाम देना है, केमिस्ट्री कोमा तो केमिस्ट्री का एग्ज़ाम देना है, बायोलॉजी ओब्लिक बायोलॉजिकल, तो इनमें से स्टडी, इनमें से ये में से कोई सब्जेक्ट हो सकता है, फिर कोमा एनी लैंग्वेज। मतलब कि इसमें अगर हम देखें तो आपको फिजिक्स का देना है, केमिस्ट्री का देना है, बायोलॉजी का देना है, उनमें ओब्लिक वाले सब्जेक्ट में देना है, एनी लैंग्वेज में, तो चार सब्जेक्ट हो गए इसमें। ऐसे ही इसमें किसी एक में आपको देना है, जैसे यहाँ चार सब्जेक्ट हैं तो इसमें ओब्लिक है, तो यह चार सब्जेक्ट में किसी एक सब्जेक्ट का एग्ज़ाम आपका दे सकते हैं आप, इसमें ओब्लिक लगा हुआ है। तो ये इस प्रकार से आप course सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि course सेलेक्ट करने में ही स्टूडेंट को प्रॉब्लम आती है। तो मैंने आपको अच्छी तरह समझा दिया गया है कि आप एक बार है ना पूरा का पूरा यूनिवर्सिटी पूरी सेलेक्ट कर ले, उसमें देख ले कौन सी यूनिवर्सिटी में कौन सा course हो रहा है और आपके नजदीक की यूनिवर्सिटी कौन सी है, private यूनिवर्सिटी कौन सी है और सेंट्रल यूनिवर्सिटी कौन सी, डीम्ड कौन सी, स्टेट कौन सी, ये यूनिवर्सिटी के फर्स्ट पेज पर ही मैंने आपको बता दिया है, वहाँ दिया गया है, तो वहाँ से आप सेलेक्ट कर ले। private के लिए सेलेक्ट नहीं करना चाहते हैं तो उसमें private की कौन कौन सी यूनिवर्सिटी है उनको आप अलग से निकाल दें। ये तो हो गया आपका यूनिवर्सिटी प्रोग्राम का। अभी टेस्ट पेपर और subject selection के लिए आपको यहाँ लेना है। तो आपकी जो पहले subject selection है, यानी कि आपको यहाँ एक फिजिक्स का एग्ज़ाम देना है, यहाँ मान लो आपको चार एग्ज़ाम देने हैं, आप यूनिवर्सिटी ऑफ़ दिल्ली से बीएससी ऑनर्स बोटनी करना चाहते हैं, चार सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना है, तो ये चार सब्जेक्ट आपको आगे सेलेक्ट करने पड़ेंगे। यहाँ आपको चार सेलेक्ट सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या फिर इसमें मैथमेटिक्स वगैरह जो भी है यहाँ सेलेक्ट करके फिर चौथा सब्जेक्ट आप एनी लैंग्वेज उसमें लिखा है, जैसे आप सेलेक्ट करोगे लैंग्वेज का आएगा तो उसमें कोई भी हिंदी, इंग्लिश जो भी लैंग्वेज आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लें। तो इस प्रकार से आप मिनिमम ये छह सब्जेक्ट दिए गए हैं, ये छह सब्जेक्ट ही कर सकते हैं। चार सब्जेक्ट जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश आपने कर लिया, उसके बाद किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में आप एग्जाम देना चाहते हैं, जैसे कि मान लो आप किसी में देना चाहते हैं, अलग लैंग्वेज का देना चाहते हैं, बीए करना चाहते हैं, बीकॉम करना चाहते हैं, एक लैंग्वेज और फिर एक जनरल टेस्ट आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, तो इस प्रकार से ये सेलेक्ट कर लें। टेस्ट का जो मीडियम है वो यहाँ पर इसी के सामने दिया गया है, वो सेलेक्ट कर लें। तो इस प्रकार से आप सेलेक्ट करें इसमें। तो ये जानकारी थी इसमें यूनिवर्सिटी के बारे में सारी की सारी जो मैंने आपको समझा दिया है, कैसे आपने अप्लाई करना है, कैसे नहीं करना है। इसके बाद में आगे प्रोसीड पर करेंगे। ये तो मैं आपको टेस्ट बता दिया है कि क्या क्या टेस्ट देना है, एग्जाम सेंटर रखना है आपको, एग्जाम सिटी सेलेक्ट करना है और उसके बाद में आपने एग्जाम सिटी सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद में आप इसमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। डॉक्यूमेंट्स अपलोड में आप फोटो और सिग्नेचर अपलोड करेंगे और उसके बाद पेमेंट कर देंगे। पेमेंट करने के बाद में आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। जो स्टूडेंट को प्रॉब्लम आती है वो यूनिवर्सिटी प्रोग्राम सेलेक्ट करने में आती है, तो वो मैंने आपको बता ही दिया है। बाकी सिंपल सा फॉर्म है, एनटीए का जो नीट का फॉर्म भरा जाता है वैसे ही इसी का भी फॉर्म भरा जाता है सी यू सी ई टी का। तो आप एग्रीकल्चर course करना चाहते हैं या फिर बीएससी करना चाहते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी, तो सी यू ई टी का एग्जाम आप एक बार अवश्य दें। तो ये जानकारी थी कोर्सेज के बारे में, सी यू ई टी के पेपर के बारे में। बाकी जानकारी के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।